हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम लोग एक ब्लाउज डिज़ाइन देखेंगे, साथ ही साथ ब्लाउज की फिटिंग के बारे में भी समझेंगे, है ना। ब्लाउज फिटिंग के पूरे डिटेल्स को समझेंगे। यहाँ पर हमने एक पट्टी बनाया हुआ है जो कि बिल्कुल सीधी पट्टी है, इसको पलटा करके हमने बस प्रेस किया है। अब हम यहाँ पर इसको इस तरह से स्टिच करके लगा रहे हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। जब आप इसको इस प्रकार से फिट करेंगे, देखो इसको दो तरीके हो सकते हैं। एक तो आप खाली यहाँ तक जोड़ दें शोल्डर पर ही, और दूसरा आप इसको पूरा नेक पर कंटिन्यू कर सकते हैं। ये चॉइस आपकी रहेगी कि आप इसको कितना लगाना चाहते हैं। और उसके बाद जो आर्म होल की साइड है, जिधर स्लीव फिट होना है, उधर से भी आप इसको बराबर इस प्रकार से रख करके स्टिच कर देंगे। ये प्रोसेस आपको दोनों साइड करना है, ठीक है। अभी हमने खाली एक साइड किया है, बराबर कटिंग कर देंगे और उसके बाद इसको हम दूसरे साइड भी एज it is continue करेंगे, है ना। ये इस तरह से हमने लगाया, देखिए दोनों साइड कंप्लीट हो गया। उसके बाद यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, चाहे तो पाइपिंग लगा सकते हैं, चाहे तो उरे पट्टी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से हम एक पट्टी रखेंगे। अब चूंकि ये एक उरे पट्टी है या गले की पट्टी आप इसको समझ सकते हैं, सीधा सीधा इसको फिट करना है एक सिलाई के माध्यम से। ध्यान ये रखिएगा कि ब्लाउज़ के कपड़े को उल्टा रखा गया है और पट्टी को इस तरह से रख करके हमने फिट किया है। कपड़े में मान लो उल्टा सीधा है तो ब्लाउज़ का कपड़ा भी उल्टा रखा है और पट्टी भी उल्टी रखी हुई है, इस बात का विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे। और कपड़ा अगर प्लेन है then कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, आप पट्टी को कैसा भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर इसको हमें फोल्ड करना है। ये कितने बार फोल्ड होगा? दो बार फोल्ड होगा। दो बार फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ पर सिलाई लगानी है। अच्छा, पट्टी की चौड़ाई कितनी है? यहाँ पर आपको पट्टी की जो चौड़ाई लेनी है वो सिर्फ एक इंच की लेनी है। अगर आप चौड़ी पट्टी चाहते हैं तो सवा इंच भी ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस प्रकार से जो है आपको इस पट्टी को कम्प्लीटली स्टिच करना है फोल्ड करते हुए। ये देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, वो है फिनिशिंग। तो इसके लिए आप सिलाई को थोड़ा सा धीरे लगाएं, जितना आपके हाथ से फोल्ड हो रहा है उतना ही फोल्ड करें और उतनी दूरी तक ही सिलाई लगाएं। तो इससे आपका गला सिंपली रेडी हो जाता है। उसके बाद आप इसमें फ्रंट पार्ट को ज्वाइंट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रंट पार्ट आप अपने हिसाब से बना लीजिए, जैसे आपने बैक पार्ट बनाया उसी तरह से फ्रंट पार्ट आपको रेडी कर लेना है। चाहे आप उसमें पाइपिंग लगाएं या जैसे हमने अभी उरेब पट्टी बताया उसी तरह से उरेब पट्टी लगा करके शोल्डर को ज्वाइंट कर देना है दोनों तरीके से। अब हम आ चुके हैं फिटिंग के प्रोसेस में। तो फिटिंग में आपको किन बातों का ध्यान रखना है वो ध्यान दीजिएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, जैसे हमने शोल्डर ज्वाइंट किया उसके बाद इसको सीधा कर लेंगे इस तरह से, गले की तरफ बिल्कुल स्ट्रेट है। जिधर आपको आस्तीन फिट करना है उधर आपको एक बार चेक कर लेना है, कहीं पर थोड़ा बहुत तिरछा मिर्छा दिख रहा है तो उसको छांट के मिला लेना है। एकदम एक्यूरेट बराबर करने के बाद ये देखिए आपका आर्म होल शेप बराबर आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरह से रखना है आस्तीन को और ये कट टू कट मिला के देखना है। अगर इक्वल आ रहा है देन कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको इसमें सीधा आस्तीन चढ़ा देना है। और इक्वल नहीं आ रहा है तो ब्लाउज की फिटिंग के related Dilip tailors and boutique YouTube channel पर बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं। ब्लाउज फिटिंग के लिए आप सर्च करें और देखें। तो यहाँ पर आपको आस्तीन को इस तरह से चढ़ाना है। सेंटर से एक साइड चढ़ाने के बाद दूसरी जो साइड है उधर आपको इस तरह से इसमें सिलाई कंटिन्यू करना होगा। देखिए ये बहुत ही आसान प्रोसेस है, है ना। अगर जो सीखने वाला है, जिनको नहीं समझ में आता, उनको हो सकता है कि ये चीज़ मुश्किल लगे, लेकिन ये बेहद ही आसान होता है। जब आप इसको करते जाएंगे, दो चार बार करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि नहीं इसमें कुछ भी नहीं रखा है। दूसरे साइड भी बिल्कुल आपको इसी तरह से आस्तीन फिट करना है। सेंटर से आप इसमें फिटिंग चालू करेंगे, ये देखिए। और फिट करते वक्त मान लो आस्तीन थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो रहा है तो ये कभी-कभी कपड़े की वजह से भी हो सकता है, तो उसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि सिलाई मार्जिन ऑलरेडी कितना है, डेढ़ इंच का, सवा इंच का कॉमन रहता है, तो उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वो आपका फिटिंग की सिलाई लगाते तो कवर हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत छोटा पड़ रहा है, पाव इंच, आधा इंच, पौन इंच भी छोटा पड़ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कब के केस में जब आपका कोई कपड़ा मान लो स्ट्रेच हो गया या कपड़ा कुछ ख़राब है, वेलवेट का कपड़ा है या ऐसा कपड़ा है जिसमें तनाव आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद ब्लाउज को सीधा रख करके इस तरह से एक सीधी सिलाई लगा देनी है। एक्स्ट्रा कपड़े काट देने हैं, क्योंकि इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, फोल्ड करेंगे। कैसे, पलटा करके। ये देखिए इस प्रकार से पलटा के फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक सीधी सिलाई लगाएंगे, ठीक है, ये इस तरह से। और उसके बाद ये सेम प्रोसेस हमें दूसरी साइड भी दोहराना है। जब दूसरी साइड ये प्रोसेस दोहराएंगे तो हम सबसे पहले वही काम करेंगे कि आपको ये जो सिलाई है उसको ब्लाउज को सीधा रख करके, सामने का पल्ला भी सीधा, पीछे पल्ला भी सीधा रख करके सिलाई लगानी है और एक्स्ट्रा कपड़े को काट देना है, ताकि जब आप इसको फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो वो जो फुचड़े हैं वो आपकी कॉर्नर की सिलाई पे टच ना हो, क्योंकि ये सिलाई ना आपको बिल्कुल कॉर्नर से लगानी है, ज़्यादा गैपिंग लेकर के नहीं लगाना है। इसका कारण क्या है कि आपको अंदर थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन बचे। अगर आप यहाँ पर ज़्यादा डिस्टेंस से सिलाई लगा देंगे तो मार्जिन अंदर कम बचता है। तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार से इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद इंची टेप से बराबर नाप करके यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो इसमें आपको क्या नापना है, आस्तीन की गोलाई, चेस्ट और कमर, तीनों नाप करके देखो यहाँ पर हमने एक बिल्कुल चौक से सीधा निशान दिया है, उसी तरह से आपको इस निशान के ऊपर में सिलाई लगा देना है। ये बिल्कुल कंपलसरी रहेगा, आपको चेस्ट नापना है, कमर नापना है और आस्तीन की गोलाई नापनी है, ये बिल्कुल कॉमन रहेगा, ठीक है। अब देखना है यहाँ पर जो हमने डिज़ाइन बनाया है, इस डिज़ाइन पे हम सुई धागे की मदद से इसको और थोड़ा सा एक्स्ट्रा लुक देने की कोशिश करेंगे। ये इस प्रकार से सुई धागे से हमें इसे बांधना है। ये आपको बहुत ही अट्रैक्टिव लुक देने वाला है। पहले हम सेंटर से निकालेंगे धागे को और उसके बाद दोनों कॉर्नर को इस तरह से पकड़ के खींच देंगे, ठीक है। और उसके बाद सुई फिर अंदर की तरफ डालेंगे, नेक्स्ट फिर वहां से निकालेंगे, अंदर बांधने के बाद फिर सेंटर से निकाल के उसके बाद ये फिर सेंटर हमने किया, उसके बाद दोनों कॉर्नर को इस तरह से पकड़ना है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। एक दो बार जब आप इसको देखेंगे तो आप बेहद ही आसानी से इसको कर पाएंगे, कोई मुश्किल टास्क नहीं है। सभी में ऐसे ही कर लेना है। दोनों साइड जो है उसको ऐसे ही करने के बाद आप देखेंगे कि डिज़ाइन में बहुत ही अट्रैक्टिव लुक आ गया है। अच्छा, सिर्फ इतना करने से तो लुक आ जाएगा, लेकिन इसको और ज़्यादा अच्छा लुक देने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसमें मोती वगैरह चाहें तो लगा सकते हैं अपने हिसाब से। आप चाहे गोल्डन मोती लगा सकते हैं या कपड़े के कलर का मोती लगा सकते हैं, ब्लाउज़ के कलर का मोती लगा सकते हैं, वो आपके लिए चॉइस रहेगा, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। दोनों साइड को पहले बांध लेना है। बांधने का जो प्रोसेस है उसको आप एक बार अच्छे से देख लीजिए कि कैसे हम इसको सेंटर से निकाल रहे हैं और काम होने के बाद वापस सेंटर से ही उसको पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है, आपको इसको ध्यान देना है और इसमें आप मिस्टेक नहीं कर सकते। अगर आपको ये डिज़ाइन तैयार करना है तो ये चीज़ आपको करना ही पड़ेगा। सुई धागे का इस्तेमाल बहुत ही इसमें ज़रूरी है, क्योंकि ये चीज़ सिलाई से नहीं की जा सकती है। ठीक है, अब मान लो मोती लगाना है तो मोती लगाने के लिए आप इसमें एक्स्ट्रा वर्क करेंगे, बीच-बीच में मोती टाँक देंगे। कैसे टाँकेंगे, ये इस तरह से वापस से, ये देखिए ऐसे हमें मोती लगा लेनी है। अच्छा, इसमें यहाँ पर भी दो ऑप्शन है कि मोती आप पट्टियों पर भी लगा सकते हैं, मोती आप बीच के गैप पर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर भी डबल ऑप्शन रहेगा। चूंकि हमने पट्टियों के कलर का मोती लिया है तो हम इसको बीच-बीच में लगा रहे हैं, क्योंकि पट्टी पर वो उतना विजिबल नहीं होगा। ठीक है, तो ये हम बीच-बीच में लगा रहे हैं जिससे कि अट्रैक्टिव लुक आए। तो आप बताइएगा कि आपको ये जो डिज़ाइन है वो कैसा लगा। दोनों साइड हमने शोल्डर शेप पर ये डिज़ाइन देने का प्रयास किया है, क्योंकि बैक नेक पर तो आपने ढेरों डिज़ाइन देखे हुए हैं, लेकिन शोल्डर शेप पर ये शायद से पहली वीडियो है जिसमें हमने डिज़ाइन बताने की कोशिश की है और साथ ही साथ थोड़ा सा ब्लाउज़ के फिटिंग प्रोसेस को भी हमने समझा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं, इसकी फिटिंग देख करके आपको खुशी हुई है और इस तरह की वीडियोस आप और देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।